नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में OnePlus Nord 2 vs Vivo V20 Pro का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में 6.26 इंच जबकी Vivo V20 Pro में 6.25 इंच की लेंथ मिलती है जोकी सेम जैसी ही है, विट की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में 2.89 इंच जबकी Vivo V20 Pro में 2.92 इंच की विट मिलती है बात करें थिकनेस की तो, OnePlus Nord 2 में 0.32 इंच जबकी Vivo V20 Pro में 0.29 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, OnePlus Nord 2 में 189 ग्राम्स, जबकि Vivo V20 Pro में 170 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में Fluid AMOLED जबकि Vivo V20 Pro में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में 6.43 इंचर्ज जबकि Vivo V20 Pro में 6.44 इंचर्ज मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही, 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio, OnePlus Nord 2 में 85.59 प्रतिशत जबकि Vivo V20 Pro में 84.98 प्रतिशत मिलता है बात करें, PPI Density की तो दोनों फोन में सेम ही, 409 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशता है की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो OnePlus Nord 2 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, मोनो कैमरा देखने को मिलता है और Vivo V20 Pro की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera, mono camera देखने को मिलता है बात करे video camera की तो दोनों phone में 9 different type के features मिल जाते है अब बात करे front camera यानि की selfie camera की तो OnePlus Nord 2 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 6 different features मिलते है और Vivo V20 Pro में dual camera देखने को मिलता है जिसमें 7 different features मिलते है अई अब बात करते है hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करे तो OnePlus Nord 2 में Mali G77 MC9 जबकि Vivo V20 Pro में Adreno 620 मिलता है चिप सेट की बात करे तो OnePlus Nord 2 में MediaTek Dimensity 1200 MT6893 और Vivo V20 Pro में Qualcomm Snapdragon 765G मिलता है बात करे RAM की तो दोनों phone में सेम ही 8GB मिलती है बात करे internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में सेम ही 128GB मिलती है expandable memory दोनों phone में नहीं है Operating System की बात करे तो OnePlus Nord 2 में Android V11 जबकि Vivo V20 Pro में Android V10 Q देखने को मिलती है Battery OnePlus Nord 2 में 4500 mAh जबकि Vivo V20 Pro में 4000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है Colors की बात करे तो दोनों phone में सेम ही दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करे प्राइस की तो OnePlus Nord 2 की 29,999 रूपीज जबकि Vivo V20 Pro की 29,990 रूपीज प्राइस देखने को मिलती है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो दोनों phone में 8 फाइदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में OnePlus Nord 2 आगे है में कैमरा में Vivo V20 Pro आगे है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों phone सेम ही है परफॉर्मेंस में OnePlus Nord 2 आगे है इंटर्नल मेमरी में दोनों phone सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo Eco 7 है जो की 31,990 रुपे में मिलता है दूसरा OnePlus 9R है जो की 49,999 रुपे में मिलता है तीसरा Xiaomi Mi 11X है जो की 39,890 रुपे में मिलता है और लास्ट competitor phone की बात करें तो उसमें Oppo Reno 6 है जो की 31,890 रुपे में मिलता है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना प्लीज आपके किसी भी काम में मिलता है